भिन को लगुत्तम रूप में लिखेंगे लगुत्तम रूप में कैसे लिखना है वो देखो अध्याम से हमारे जो संख्या दी गई है 0.04 ठीक है उसको लगुत्तम रूप में लिखरी हूं कैसे लिखेंगे को ध्याम दीजिए हमारे पास सबसे पहले संख्या क्या है चार हमन वह धयान दो, क्योंकि हमारे दसमलब का, हम लागा देंगे, हम फिर क αλλά एक इस दावग का मूने एक लिखना मुझा है, और यह दो संख्याएं है, तो क्या करेंगे, तो हम फिर फिर की मुझे बढ़ हो, Kangismo the scene. पच्चीस चार के पहाड़े से इकट जाएगा बस काट दिया अब इस वाले सवाल को करते हैं कि इसको लिखते हैं पहले हम भिन रूप सरल करके लिख लेते हैं दो जमा में चौंतिस बटे में सो पता है ना सो कैसे लिख आया है अब क्या करेंगे हम यह जो है इस संख्या को और इस संख्या को क्या कर लेते हैं हम इसको काट लेते हैं कौन सी संख्या से काटेंगे भाई कौन बताएगा हम दो की संख्या से काट लेंगे संख्या दो लेते हैं ठीक है दो से भाग कर देते हैं दोनों संख्याओं को तो हमें कितना मिलेगा ये दो है दो को दो लिख लेते हैं जमा का निशान ही हो गया ये रहने दो ठीक है और इसको भाग करते हैं सत्रा लगुत्तम रूप लिख रहे हैं और इसको इसके साथ कर देंगे कितना आएगा पचास यही हमारा आंसर होगा ठीक है अब तीसरे कोशन में देखो थोड़ा सा ध्यान से यहां पर हम पहले इसको सरल करके लिख लेते हैं सरल करके कैसे लिखेंगे वही कौन बताएगा इसको स तो यह 342 नहीं बोलेंगे 342 तीन चार दो लिख लिए अब यह तो तीन जीरो और पॉइंट का एक अब इसको काट लेते हैं किसको कितने से काटेंगे वही यह भाग करेंगे कितने से गट जाएगा यह दो से काट के वही कौन बताएगा आब इसको भाग कर लेते हैं एक 14 हो गए साथ और यह एक और नीजे 1000 हैं तो 500 हो गया यह आप लोगों को मैंने यह भाग में लिखे दिखाया है ना कि यह दो से भाग किया हो कैसे जैसे मैं डारेक्ट पहले आप लोगों सामने जब करती ती को इसको काट लो आ जाते थे बोल देती थी तो थोड़ा सा तो आप लोग आसानी से समझाए कि भाग करना है तो इसको डारेक्ट काट सकती हो समझाया तो यह हमारा भिन को अमने किसमें लिखा है लगुत्तम रूप में लिखा है कर लोगे हाँ